आप देख रहें श्रीमा का लोग टीवी और मैं हूँ आपके साथ आर्ती गेलोत रूख करते इस वक्त की बड़ी ख़बर के साथ कॉंग्रेस के रास्री अध्यक्ष्य मलीका आरजुन खड़गे ने कहा एंडिये सरकार गलती से बन गई यह सरकार कभी भी गिर सकती है हम सब लोगों को देश को मजबूत बनाने के लिए न चाहिए लेकिन हमारे प्रदानमंत्री की आदत यह है कि जो चीजे ठीक से चलती हैं वे उसे चलने नहीं देते हैं क्या रहा है हम तो देखो इंडिये गवर्मेंट गलती से बनी हुई है मोदी जी को एक तो मैंडेट नहीं है और माइनॉर्टी गवर्मेंट है यह गवर्मेंट कभी भी गिर सकती है अब देखेंगे हम यह नहीं बोलेंगे कि अच्छा हम तो यह कहेंगे अच्छा चलने दो देश के लिए अच्छा होने दो देश मजबूत बनाने के लिए हम सब लोग मिलके काम करना चाहिए लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर की आदत यह है कि जो चीज ठीच से चलती है उसको चलने नहीं देते हैं लेकिन हमारे तरफ से हम पुरा देश को मजबूत करने के लिए कॉपरेट करेंगे अगली खाबर के और बढ़ते होवे कॉंग्रेस के रास्त्री अद्यक्ष मलीकारजुन खड़िये के बयान पर केंद्रिय मंत्री जीतन डाम मांजी नी कहा गलत और ब्रहमक प्रचार करके उन्होंने यहां की जनता को ब्रहम में डाल दिया इसलिए उन्हें गलती से कुछ बल मिल गया है वे लोग सोत उदुर पचास सीटों के नीचे ही रहते हैं हुआ है हुआ है हुआ है हम यहीं कहेंगे कि बाई मिस्टे कुण लोगो को कुछ बल मिल गया है जलत सलत परचार करके भरामक परचार करके जूठी बात कह करके यहां की जनता थ्वा भरम में आ गई इसलिए और नहीं तो वो सो के नीशे का कि पचास के नीशे वो लो रहते हैं तो वो लोग आ गए हैं बाई चांस आगे बाहर देखेंगे कि उनका कोई अस्थान नहीं रहे कॉंग्रेस के रास्टी एद्यक्ष मलीकार जोन खड़गे के बयान पर हर्याना के मुख्यमंतरी नायप सिंग सेनी ने कहा जिन लोगों की सीटों का आकड़ा मात्र सो भी पार नहीं कर पाया तीन आकड़ों में भी उनकी सीट नहीं आई वे लोग इस तरह की बाते कर रही है पिये मोदी और एंडिये ने 303 सीटे लेकर तिसरी बार मजबूत सरकार बनाई है कॉंग्रेस सब बोकला चुकी है कॉंग्रेस के पास कहने के लिए कुछ नहीं है देखिए जिन लोगों की सीटे ही मात्र सो तक भी आंकड़ा नहीं पहुँच पाया थ्री डीजिट में भी जिनका आंकड़ा नहीं पहुँच पाया वो लोग इस परकार की बाते कर रहे हैं और नरेंदर मोदी जी दोसो एकताड़ी सीटे लेकर के तिन सो एंडिये तिन सो तीन सीटे लेकर के तीसरी बार सरकार बनाई है मजबूत सरकार बनाई है और उसको ये इस परकार की बाते करते हैं कॉंग्रस बॉखला चुकी है कॉंग्रस के पास कहने के लिए कुछ नहीं है कॉंग्रस के पास सिर्फ जूट फ़लाने के लिए है और कुछ नहीं है इस बात को हमारा करकरता मजबूती से इनका परताफास जलीत समाज के अंदर भी जा करके ऐसी समाज के अंदर भी जा करके इनके जूट का भर्दाफास करने का काम करेगा, जो मोदी जी ने काम करे हैं, उसका बताने का काम करेगा। केंदरी परियाटन मंतरी गजेनर सिंग सेकावत ने कहा, एसा कोई भी अवसर जी सपर देश गर्व कर सके अपने लाब के लिए उसमें राजनिती करना कॉंग्रेस पार्टी में एंडिये में पाहित हो चुका है, हर एक ऐसी घटना जब देश गवरों की अनुबूती कर रहा होता है, तो कॉंग्रेस राजनिती कमत्व कांक्शाओं की पूर्टी के लिए हमेशा ही अनगरल बयान बाजी देते उवे विशे को नई दिशाद देनी की कोशिश करती है लोगसभा जब नए भवन का उद्गाटन हो रहा था तक भी राजनिती करना और उसमें राजनिती करना यह कॉंग्रेस पार्टी के डी आने में समाईत हो चुका है क्यों इतना ही याद करिए लोगसभा जब नए भवन का उद्गाटन हो रहा था तक भी राजनितीक द्रश्चिकोंड से टिपणियां की जो सेंगोल की परमपरा थी उसको पुने प्रतच चापित कर रहे थे तब भी उसी तरह की टिपणियां की उससे आगे अट करके जब पूरे देश के 140 करोड लोग रहत की सांस ले रहे थे और गर्व की अनुभूती के साथ में कि भारत ने पहली बार एक वैश्वी कापदा से निपटने के लिए अपना खुद का टीका बनाया है तब उस टीके को किस तरह के अलंकरन दे करके राजनीती करने की कोशिश की भारत की सेनाओं ने अपने शौर्य और साहस का प्रदर्शन करते हुए एर और सजिकल स्ट्राइक की तब भी उसको ले करके संचे का बैदल कड़े किये हर एक ऐसी घटना आप उठा करके देख लिए जब देश गौरव की अनुभूती कर रहा होगा तब कांग्रेस राज को नई दिशा देने की कोशिश करते में आपको करते भी दिखाए देंगे लेकिन देश की जनता सब जानती पैचानती समस्तिया बढ़ते अगली खबर के और केंद्रे दुर सरचान मंत्री जोतिरादी की सिंधिया ने कहा में दिल की गहराईयों से समस्त गवालर चंबल की धन्यवाद करना की कि उन्होंने पीम मोदी के नत्रत में अपना भरपूर आशिरवाद प्रदान किया मद्धि प्रदेश ऐसा प्रदेश है जहां 29 के 29 सांसत भाजपा के चुने गए है समस्त मद्धि प्रदेश के 9 करोड मद्दाताओं को मैं धन्यवाद अरपीत करता हू ग्वालियर चंबल ने चारों के चारों जंडे बुलंदगी से मद्धि प्रदेश के नीव में गाड के रखे हैं चाए मुरेना हो शिवमंगल जी के साथ चाए भिंड हो संद्याजी के साथ चाए गवालियर हो भारत सिंग जी के साथ और चाए गुना हो समस गौलियर चंबल की जंता को मैं दिल की गहराईयों से प्रणाम करते हुए उनके पैर को छूते हुए मैं धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्वित में उन्होंने हम चारों प्रत्याशी को अपना भरपूर आशिर्वाद प्रदान किया है उसी संधर में आज मध्य प्रदेश ने नया रेकॉर्ड कायम किया है एक ही ऐसा प्रदेश जहां 29 के 29 सांसत भारत्य जंता पाटी के चुने गए है मुख्य मंत्री के नेतित में प्रदान मंत्री जी के आशिर्वाद से प्रदेश अध्यक्ष विश्नुदत शर्मा जी के अथक मेहनत से ये सब संभव हो पाया है और एक बार फिर मोदी सरकार का नारा भारत के रिदैस्तल मध्य प्रदेश से कश्मीर से कन्या कुमारी तक और गुजराच से अरुनाचल प्रदेश तक मध्य प्रदेश के देश की रिदैस्तल मध्य प्रदेश से गुंजा है समस्त मध्य प्रदेश की नो करोड जनता नो करोड मद्दाताओं को मैं दिल के गेराईयों से धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूं इदार धिल्य सरकार में जल्मंत्री अतिशी ने कहा धिल्य में जो पानी की सप्लाय आ रखी है उसमें लगातार थी चल रही है वाजीर आबाद पॉंड में पानी लगभग खत्म हो चुका है मुनक करनाल में भी पानी की कमी चल रही है वही सामन इस्तती में हमारे वोटर ट्रीट्मेंट प्लांट में एक हजार पांच एमजेडी पानी का उत्पादन किया जाता है और यह आकड़ा लगातार गिर रहा है 14 जुन को यह आकड़ा 932 एमजेडी पर पहुँच गया हमने दिल्ली के कई हिस्सों में एमर्जेंसी ट्यूब वेल करवा करूने वोटर सप्लाई से लिंक किया है दिल्ली में जो पानी की सप्लाई आ रही है लगातार उसमें कमी चल रही है वजीराबाद पॉंड पर जहां पर 674.5 फीट पर पानी होना चाहिए 668.5 फीट पर पानी है यानि लगभग वजीराबाद पॉंड में पानी खतम हो गया है बिल्कुल भी पानी नहीं आ रहा है दूसरी तरफ मुनक कनाल में जहां पे दो सब कनाल के मार्धियम से दिल्ली को पानी आता है जो CLC और DSB है उसमें भी पानी की कमी चल रही है जो 10 जून को पानी बढ़कर 925 क्यूसेक पर डे हो गया था वो फिर से 11 जून को घटकर 919, 12 जून को 903, 13 जून को 906 और 15 जून को 902 क्यूसेक पर अभी है दोनों सोर्से से पानी की continued कमी की वज़े से दिल्ली में जैसा मैंने आपको कल भी बताया था कि हमारे water treatment plants में भी पानी का कम production हो रहा है हमारे water treatment plants में एक नॉर्मल परिस्थिती में 1005 mgd का पानी हम दिल्ली में produce करते हैं ये आकड़ा पिछली एक हफ़ते से लगातार गिर रहा है ये आकड़ा 6 जून को 1002 Mgd पर था ये 10 जून तक गिर कर 958 Mgd तक पहुँच गया 13 जून को ये 939 Mgd पर था और कल यानि 14 जून को ये 932 Mgd पर पहुँच गया है यानि इस समय दिल्ली में 70 Mgd पानी कम प्रोड्यूस हो रहा है एक हजार पांच Mgd के बजाए 932 Mgd पानी कल प्रोड्यूस हुआ है इदार उत्राखंड के रूद्र प्रयाग में बद्रिनात हाईवे के पास एक टेंपो ट्रेवाल गहरी खाई में गिर गया हाथसे को लेकर IG गड़वाल करनल सिंग ने कहा रूद्र प्रयाग पुलिस अधिक्षक मोके पर है टेंपो ट्रेवाल नोड़ा से रूद्र प्रयाग की ओर आ रही थी यहां 150 से 200 मिटर गहरी खाई में गिर गई और साथ शव बरामत किये गए हैं वही नोगों को अस्पतार ले जाए गया जिसमें से एक की मौत हो गई फिलाल पुलिस, SDRF और रिष्टानिये लोग बचाव कारिया में लगे हुए हैं अभी पुलिस अजिक्षक रुद्र प्रयाग गटना इस्तल पही है उनके दोरह बताया गया कि करीव एक आदा गंटे पहले एक टेंपो ट्रेवलर जो नोईडा से आगे जा रहे थी यहां रुद्र प्रयाग के तरफ तो रहतोली जगह है रुद्र प्रयाग से पहले वहां पर लगबग ञट से दो सुब मीटर गहरी खाई है वहां पर गिर गया है इसमें से साथ लोग की डेट बोडी तो रिकापर कर लिया है नौ लोगों को हॉस्पिटल पहुचा है गया है जिसमें से एक की डेथ होना ग्यात हो है ड्राइवर भी बहुत गंबीर रूफ तक गायल है इसलिए इसपस्ट नहीं हो पा रहा है अभी कि टोटल कितने लोग इसमें सवारत है लेहादा पुलीस हमारे एश्डी आरेप और इ झाल झालƏ जड़